सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करें विडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए ओके तो आपको LIC Policy का Premium Online Payment करने के लिए आप Paytium में आपका इस्तेमाल कर सकते हैं नहीं तो आप Google पे सर्च कर सकते हैं Paytium और फिर आपको Paytium.com पर क्लिक करना है अगर Paytium में आपने लोगिन नहीं किया हुआ तो आप अपना Mobile Number Password इंटर करके लोगिन कर लें उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं More के आइकन के नीचे में Insurance का Option है आपको यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे आपको Insurance Company सर्च करना है तो चलिए सर्च कर लेते हैं LIC उसके बाद आप Select करेंगे और फिर यहाँ पे आप अपने LIC Policy का Policy Number इंटर करेंगे उसके बाद आप Get Premium के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके Consumer का Details आ चुका है उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना installment पे करना है और कितने रुपीज का पे करना यहाँ पे देख सकते हैं तो चलिए आपको Payment करने के लिए Proceed to Pay के बटन पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे अगर कोई Promo Code है तो आप उसको Apply कर लें क्लिक करके आप यहाँ पे कोई भी Promo Code अगर Apply करते हैं तो आप यहाँ पे Cashback जीप सकते हैं नहीं तो आप Lucky Draw का Winner भी हो सकते हैं तो चलिए मैं यह Apply कर लेता हूँ उसके बाद आपको Proceed to Pay के बटन पर क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे Payment Method है पेमेंट करने के लिए लेकिन मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा Debit या ATM Card के जरीए तो चलिए यहाँ पे मैं Debit Card का नंबर इंटर कर लेता हूँ उसके बाद Expire Date और आप Debit Card के पीछे में देख सकते हैं तो चलिए उसको देख कर इंटर करना है और फिर आप Pay Now के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके Bank Registered Mobile नंबर पे One Time Password आया होगा तो चलिए उसको देख कर इंटर कर लेते हैं और फिर आप Summit के बटन पर क्लिक करेंगे ओके तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका Payment Successful हो चुका है और आप अपना Payment Receipt Paytm के My Order Section में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं नहीं तो आप अपने Paytm के Reistered Email ID में जाकर डाउनलोड या प्रिंट कर सकते हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Profile बटन के नीचे में Your Orders का बटन है आपको यहाँ पर क्लिक करना है और अभी जो अपने Payment की L.I.C. का यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं Payment Receipt का बटन है क्लिक करके आप डाउनलोड कर लेंगे अपने Payment Receipt को तो आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो Like और Share जरूर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में ख्याल रखें अपने और अपनों का